Good afternoon everyone, तो अभी तक हमने chapter comparing quantities के अंदर ratios, percentage समझ लिया है, percentage कैसे find out करते हैं, वो भी हमने समझ लिया है, अब आज की class में हम ratios को percentage में convert करना सीखेंगे, कि किस तरीके से अगर हमें ratio given है, तो वो ratio हम percentage में कैसे convert कर सकते हैं, how to find, actual में जो ratio का meaning है, जैसे हमने बोला कि हमारे पास thousand एक class में अगर हम बोलें, कि 35 boys हैं and 20 girls हैं, तो ये ratio हो गया, 35 is 220, ठीक है, बट अगर मैं percentage बोलू हूँ, तो मैं percentage किस में से find out करूँ है, अगर मैं total strength देखूं class की, तो that is boys के quantity and girls के quantity का total, ठीक है, हम उन दोनों को पहले add करेंगे, वो total quantity होगी और उससे हम boys का percentage और girls का percentage find out करेंगे, तो इसका मतलब ratio से percentage find out करना थोड़ा सा different है, we will understand that. तो हमें ratio to percentage समझने के लिए, हम एक चीज समझते हैं, suppose करो एक class में 45 students हैं, अब क्या है उसके अंदर 25 girls हैं and 20 boys हैं, तो अगर हमें इनका ratio find out करना है, तो हम कैसे find out करते हैं? obviously divide करके, तो जो ratio बनेगा, वो बनेगा 25 upon 20, और फिर हम इसको simplify करेंगे, ratio कभी भी unsimplified form में नहीं होता, हमें simplify करना पड़ता है, जो final number आता है, वो हमारा ratio होता है, चीक है? तो हमने ratio निकालने के लिए 25 by 20 को जब simplify किया, तो because दोनों ही 5 के table में आते हैं, दोनों को 5 से divide किया, तो answer finally बन गया 5 by 4, इसका मतलब ratio क्या बन गया हमारा, 5 is to 4, 5 for girls and 4 for boys, ये भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है? तो हमें ये ratio याद रखना है, girls and boys का जो class में ratio है, that is 5 is to 4, next अगर हम आते हैं, अगर हम इसको समझें, हमें percentage of girls निकालना है, girls कितनी percent हैं class के अंदर, तो हम कैसे find out करते हैं? obviously अगर आप अपने marks का percentage निकालते हो, तो आप क्या करते हो, अपने marks upon total into 100, ये ही करते हैं, तो obviously girls का percentage निकालने के लिए भी हम उपर रखेंगे girls कितनी हैं, 25, total number of students कितने हैं, 45, उसको रखेंगे नीचे and उसको 100 से हम multiply कर देंगे, तो girls का percentage आ जाएगा, अब ये जो 25 upon 45 है, क् हम जब solve करते हैं, तो simplify तो करते ही करते हैं, fractions को, तो ये 25 upon 45 में हम देख सकते हैं, 5 common है फिर से, 5 से divide करके जो answer बनता है, that is 5 by 9, that means we can say कि percentage of girls is equal to 5 by 9 multiply by 100, है ना, अब हमें जो है ratio पता था girls and boys का, अभी अभी हमने देखा, that is 5 is to 4, क्योंकि 25 and 20 को divide किया, अब यहाँ पर अगर हम देखे, percentage of girls, ratio से हम compare करें अगर, तो क्या बनता है, यह जो उपर हमने लिखा है, 5, that is the ratio, first number in the ratio 5, that was for girl, जो girl के लिए है, जो number 5, उपर हमने वो number लिखा, ratio का, नीचे जो 9 है, अगर हम ratio से relate करें, this 9 is basically what, इन दोनों का sum, ratio के अंदर, जो दोनों के लिए numbers है, provided 5 girls के लिए and 4 boys के लिए, उन दोनों को अगर मैं plus करूं, I get 9, इसका मतलब, नीचे हम क्या रखते हैं, दोनों जो parts होते हैं, ratio के, उनका sum, plus करके रखते हैं, है ना, तो अगर मुझे, and into 100, तो होता ही होता है, इसका मतलब, अगर मुझे percent ratio को percent में convert करना है, तो अगर मुझे ratio given है, A is to B, जिसमें से A को मैं first part बोल सकती हूँ, जैसे total number of students थे, तो उसमें से जो first वाला था, वो girl हो गया, तो मैं उसको part 1 बोल सकती हूँ, अगर मैं class को दो parts में divide कर दूँ तो, similarly, जो B है, second वाला है, that is second part, और जो whole है, जो total है, वो कैसे आएगा, हमारा A plus B करके, तो उस से अगर मुझे ratio को percentage बनाना है, तो percentage of first part, first part का जो percentage होगा, वो कैसे करके निकलेगा, first part का जो number है ratio के लिए, that is A, and नीचे तो हम total रखते हैं, obviously whole, वो कैसे आएगा, A plus B, multiply by 100, इसी तरीके से अगर मुझे second part का भी ratio निकालना है, percentage निकालना है, तो मैं B upon A plus B, नीचे तो हमीशा total रहेगा, और जिसका percentage निकालना है, first part का निकालना है, तो उपर हम first part वाला number रखेंगे, second part का निकालना है, तो हम उपर second part वाला number रखेंगे, and multiply कर देंगे, उसको 100 से, तो हमें उस part का percentage find out हो जाएगा, अब हम इस basis पे कुछ questions करेंगे, मेरे पास है, one is to four, जैसा कि अभी अभी हमने देखा, कि ये मेरा first part है, और ये मेरा second part है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, first part के लिए, जो ratio है, that is one, and ऐसे ही second part के लिए, जो ratio है, that is four, और total के लिए, क्या बनेगा, obviously, four plus one, that means five, अब अगर मुझे first part का percentage find out करना है, percentage of first part, तो कैसे find out होगा, हम क्या करेंगे, उपर रखेंगे, first part का number, ratio में जो provided है, upon, total के लिए, जो number बनता है, हमारा ratio से, into, hundred, अब हम इसको solve कर देंगे, numerator and denominator में, अगर कुछ common नजर आता है, तो उससे हम simplify जरूर करेंगे, five ones are five, five twos are ten, zero, तो हमारे पास number बन गया, one into twenty, it means, twenty percent, तो जो first part है, that is, twenty percent, अब हम second part का percentage निकालेंगे, ऐसे ही करके, percentage of second part, वो कैसे निकलेगा, second part के लिए, जो ratio में number है, that is, four upon total into hundred, फिर से, numerator and denominator में, जैसे की, इन दोनों में common है, तो we will simplify, and फिर इसको हम multiply कर देंगे, it means, four to the eight, eighty percent, तो जो second part है, that is, eighty percent, इसी तरीके से अगर हमें three दिये हुए है, इसका मतलब ये है, कि एक whole को हमने three parts में divide कर दिया, चिक है, तो इस बार हमारा ये first part है, ये second part है, और ये third part है, three parts में divided है, इस बार whole, ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं, फोर्स्ट पार्ट जो है हमारा five है, second part जो है हमारा two है, और ऐसे ही third part जो होगा हमारा, वो three है, not, not two, it's twelve, second part हमारा twelve है, तो टोटल किता होना चाहिए हमारे पास, obviously three को हम add कर देंगे, five plus twelve plus three, that means twelve plus five, seventeen plus three, twenty, अब हम हर एक पार्ट का percentage निकालेंगे, percentage is easy, percentage of first part, कैसे find out करेंगे, उपर रखेंगे जो number का हम percentage निकाल रहे हैं, first part का percentage निकाल रहे हैं, तो वो number ratio के अंदर, जो first part के लिए provided है, upon total कितना हो जाएगा हमारे पास, twenty, multiply by hundred, again numerator and denominator में अगर हमें कुछ common नज़र आता है, तो we will cancel, two ones are two, two fives are ten, तो हमारा answer आजाएगा, five into five, it means twenty five percent, हमारा first part है, exactly similarly हम second part भी find out करेंगे, second part का जो हमारा percentage हो जाएगा, हम लिखेंगे यहाँ पर प्रॉपर, second part के लिए ratio में जो number provided है, that is twelve, upon total twenty in two hundred, फिर से numerator and denominator में common है, two ones are two, fives are ten, twelve fives are sixty, यहाँ पर यह बच गया हमारे पास, it means जो second part है, वो हमारा sixty percent है, and third part, third part को find out करने के दो तरीके है, या तो हम सीधा formula से लगा दे, percentage of third part, क्या हो जाएगा, obviously third part के लिए जो number है, upon total into hundred, तो हम क्या करेंगे, numerator, denominator, simplify, and five threes are fifteen percent, यहाँ हमारे पास एक दूसरा तरीका भी है, जैसा कि हमने first part में भी हम उसको use कर सकते हैं, अगर हमारे पास दो percentage आ गए, तो third तो हमें वैसी पता चल जाएगा, अगर मैं hundred में से दोनों को माइनस कर दूँ, जैसा कि हमने इस से पहले एक word problem में किया भी था, percentage का मतलब होता है, out of hundred, तो out of hundred अगर एक 25 है, दूसरा 60 है, तो third कितना होना चाहिए, हम hundred में से दोनों को माइनस कर देंगे, so hundred में से 60 माइनस करेंगे, तो हमारे पास जो second way है percentage निकालने का, third वाले के लिए, वो है hundred में से 60 and 25 को माइनस करना, that means 40 माइनस 25, again we will get 15% only, so this is this second way, ठीक है, इसमें हमें formula पुट करने की ज़रुरत नहीं पड़ेगी, लेकिन, यह हम तब तक find नहीं कर सकते, जब तक हमें 2 parts का percentage नहीं पता हो, ratio से ही related हमारा question number 7 भी है, जो आप करोगे, बट यह question आप खुद करोगे, इसके जैसा एक question आपका example का, वो मैं आपको solve करके दिखाऊंगी, question है, chalk contains calcium, carbon and oxygen, ठीक है, chalk के अंदर 3 चीज़ें होती हैं, तीनों का आपको ratio given है, 10 is to 3 is to 12 के ratio में होती हैं, इसका मतलब, अगर मैं calcium के 10 parts ले लूँ, carbon के 3 parts ले लूँ, और oxygen का 12 parts ले लूँ, तो तीनों मिलकर, यह सारी quantity मिलकर, एक chalk बना देंगे, ठीक है, तो find the percentage of carbon in chalk, carbon is this second part, 3 parts होगए ना, chalk के, हमने 3 parts में divide कर दिया, calcium, carbon and oxygen, तो obviously जो second part है ratio के अंदर, that is 3, वो हमारा carbon के लिए है, तो हमें percentage तो आता ही है, second part का percentage हम निकाल सकते हैं, तो वो हमारा carbon का percentage हो जाएगा, अब आते हैं हम second part में question number के, if in a stick of chalk, carbon is 3 gram, अब मुझे carbon का weight given है, तो मुझे बताना है कि पूरी chalk stick का weight कितना होगा, मुझे सिर्फ second part का weight पता है, actual weight पता है, तो ये actual weight और ratio में क्या फरक होता है, that is अगर हम relate करें फिर से, जो हमने initial example लिया था number of students, हमारे पास number of girls 25 थी, पर जब हमने उसको simplify किया, तो ratio के अंदर जो उसका number आया, that was 5, इसका मतलब अगर मुझे ratio 10, 3 and 12 given है, तो ये जरूरी नहीं है कि यही quantity है, ये simplified version है, उस division का, उस fraction का, actual में वो quantity कितनी थी, वो हम particular ratio देख के नहीं बता सकते, वो quantity कितनी भी हो सकती है, उसके लिए हमें कम से कम किसी एक पार्ट का, या फिर complete, total पार्ट का पता होना बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ पे हमें वो ही same चीज दी हुई है, हमें एक पार्ट, यानि की carbon का actual weight given है, 3 gram, इस से हम कोई भी पार्ट या total पार्ट का actual weight find out कर सकते हैं, तो वी विल सॉल्व एक्जाम्पल नंबर 15, ठीक है, इस question को थोड़ा सा मोल्ट करके हम solve करेंगे, so that आप question नंबर 7 को easily कर पाओ, तो question है, if 250 रूपीज is to be divided amongst रवी, राजू and रॉय, ठीक है, तो 250 रूपीज इसका मतलब यह total amount है, हम question को कुछ इस तरीके से solve करेंगे, कि हमें यह total amount नहीं पता है, जैसा कि हमें उस question में भी given है, कि हमें total chalk stick का weight कितना है, वो नहीं पता है, तो हम यहाँ पे भी इसको नहीं मान कर चलेंगे, तो यह 3 parts में divided है, रवी के पास 2 parts आते हैं, राजू के पास 3 parts आते हैं, रॉय के पास 5 parts आते हैं, ठीक है, तो यह parts हैं, कितना आया, कितनी rupees आया, यह नहीं पता है, हमें parts पता है, it means, यह हमारा ratio है, how much money will each get, तो हर किसी के पास, कितनी money आएगी, ठीक है, वो भी find out करनी है, percentage उसका, ठीक है, हमें percentage find out करना है, what will it be in percentages, तो percentage हम find out करेंगे, और उसके बात हम, यह मान कर चलेंगे, कि हमें किसी एक के पास, कितनी money गई है, वो पता है, लेकिन total money नहीं पता है, तो हम कैसे find out करेंगे, तो अभी मैंने यहां पर लिख दिया है, total money 250 रुपीज थी, जो फिल्हाल हम नहीं मानेंगे, रवी गेट 2 parts, राजू के पास 3 parts चाते हैं, तो राजू के पास 5 parts चाते हैं, तो obviously parts means, यह ratio बना रहा है, that means 2 is to 3 is to 5, ठीक है, अब हमें हर एक का percentage find out करना है, it is very easy, we know how to find the percentage, कैसे करते हैं हम, percentage of first part यहां पर रवी के पास है, तो रवी का percentage जो होता है, not रवी का percentage, बट दि मनी, रवी के पास जो मनी है, उसका percentage, ठीक है, percentage of money with रवी, रवी के पास जो है, that means to, उसका part upon, क्या करते हैं, total parts, कितने हो जाएंगे, 2 plus 3 plus 5, ठीक है, ऐसे ही निकलता है total, and multiply by 100, तो इस तरीके से, रवी के पास कितना percentage गया, हमें find out हो जाएगा, 2 upon 3 plus 2, 5 plus 5, 10 into 100, it means 0 से 0 cancel, 2 10s are 20, 20% रवी के पास किया, ऐसे ही राजू के पास कितना जाएगा, कितना percent जाएगा, उसके लिए हम राजू के पाट को उपर रखेंगे, total नीचे रखेंगे, into 100, फिर से 0 से 0 cancel, 3 10s are 30%, राजू के पास गया है, and similarly हम रॉय का भी find out कर सकते हैं, रॉय के पास कितना percent गया होगा, तो ये आगया हमारा percentage, और अगर हमें money find out करनी है, कि हर किसी के पास कितनी money गई, तो it is again easy, हम, हमें पता है, हमें total पता है, इसको हम बोल सकते हैं whole quantity, हर एक के पास कितनी money गई, इसमें part quantity find out करनी है, और हमें उनका percentage भी given है, तो हम कैसे निकालते थे part quantity, percentage upon hundred into whole quantity, तो अगर हमें money find out करनी है, कि हर किसी के पास कितने रुपीज गई है, तो हम ये formula पुट करेंगे, जो हमें पता है पहले से ही, अब हम question पे आते हैं, suppose करो हमें ये बताए, कि राजू के पास 75 रुपीज गई है, बट हमें ये नहीं पता, कि total money कितनी थी, हमें वो find out करनी है, तो हम कैसे find out करेंगे, जैसा कि हमें पता है, कि राजू के पास, obviously, कितने parts गई थे, त्री parts गई थे, और total कितने parts थे, तेन parts थे, इसका मतलब राजू के पास, out of ten, three parts गई, ठीक है, एक चीज तो ये हो गई, या मैं ऐसे भी बोल सकती हूँ, कि राजू के पास, out of something, 75 रुपीज गई, ये भी बोला जा सकता है, ten में से, राजू के पास, three parts गई, या second thing, मैं ऐसे भी बोल सकती हूँ, कि कुछ money थी, उस money में से, out of that money, राजू के पास, 75 रुपीज गई, तो ये क्या हो गया, proportion हो गया, total money को अगर हम let कर दें, let, total money, be x, तो हम proportion लगा सकते हैं, यहाँ पे, three upon ten, is equal to, 75 upon x, now हमें proportion में, x की value find out करनी आती है, हम cross multiply करते हैं, three into x, is equal to 75 into ten, now very easily, हम x3 को नीचे लेकर आएंगे, क्योंकि simplify करना है, x and three multiply हो रहे हैं, तो three transpose होगा, right side पे, तो obviously divide हो जाएगा, 75 into 10 upon three, three, यह cancel out हो सकता है, two's are six, three five's are 15, it means x is equal to rupees 250, मतलब total money जो थी, that was 250 rupees, now you will do question number seven, लेकरे सफशे काज भेना हैं, लेकरे सब्सक्राब चे लेकरेas,